हेलो स्टुदेंट्स वेलकम टू मैक्स नॉलिज प्रमोशन आज हम चैटल नंबर सेवन ट्रैंगल्स की एक्ससाइज 7.5 के कोशिन नंबर 4 पर डिसकस करने जा रहे हैं कम्प्लीट दा हैजनल एंड स्टार शेफ्ट रंगोली यहां पर हमी दू रंगोली दी गई है हमें इसको दिसके जेंटार है नंस टार ऀंगोली थांौमें को फिरु यहां पर हमें इनके अंदर उपियलेटर ट्रैंगल्स बनानेसे साइड 1 cm क्येस साइड आन पर कोश जगई samh है कि इन दोनो रंगोलीच के अंदर यहां पर कोशंग यह की तन हमीज़ तो यहां पर इन दोनों में से किसके अंदर आप ज्यादा से ज्यादा ऐसे ट्राइंगल बना पा रहे हैं कि अगर हम देखे इस रंगोली में तो हैज़गोनर में इन सभी वर्टेक्स को मिलाने से हमें एक इंटरसेक्टिंग पॉइंट बिल जाता है और इसके थो हमने यहां पर देखा कि यहां पर 6 ऐसे इक्विलेटर ट्राइंगल बन जाते हैं क्योंकि इन सभी की साइट कितनी हैं 5-5 cm है तो यहां पर यह च्छे इक्विलेटर ट्राइंगल का इरिया कितना होता है here we can see that in the hexagonal trangoli we have six equilateral triangles triangles of side 5 cm okay now area of one triangle is equal to under root 3 by 4 into side square that means under root 3 by 4 into 5 square that means 25 under root 3 by 4 तो हमें यह पता चला कि एक equilateral triangle का area कितना है 25 by 4 under root 3 तो इसी तरह से हम अगर 6 नहांपर 6 triangles हैं तो 6 triangles का area निकाल लें तो इस पूरी रंगोली का area हमें मिल जाएगा so the area of hexagonal rंगोली is equal to 6 into 25 upon 4 under root 3 and इसको अगर हम कैलकुलेट करें तो इस इस त्री अगर हम यहां पर देखें कि इसके अंदर हमें बनाने हैं ऐसे equilateral triangles जिनकी side कितनी है 1 cm तो एरिया ओफ इक्विनेट्रे ट्राइंगल जाएगी अंदर रूप 3 बाइ 4 इंडू 1 cm स्वेर अंदर रूप 3 बाइ 4 इंडू 1 cm स्वेर अंदर रूप 3 बाइ 4 cm स्वेर तो यह एक ट्राइंगल का area आ जाता है and now हमारे पास पूरा hexagonal rangoli का area इतना है 75 बाइ रूप 3 बाइ 2 तो अब अगर हम देखें so number of triangles in hexagonal rangoli is equal to 75 upon 2 under root 3 upon under root 3 by 4 that means हमने पूरे area को एक triangle के area से divide किया तो और अगर calculation करें तो अंदर रूप 3 से अंदर रूप 3 केंसे and यहाँ पर to do the 4 and 75 into 2 that means 150 triangles यहाँ पर बन जाएंगे यानि कि इस hexagonal rangoli के अंदर 150 triangles ऐसे बन सकते हैं जिनकी side 1 cm है तो यह हमारा तहला answer हो जाता है this is your false answer and now अब देखते हैं star-shaped rangoli में ऐसे कितने triangles बन सकते हैं firstly हम देखें कि यहाँ पर यह एक hexagonal बना है hexagonal में अगर हम इन vertices को जॉइन करते हैं तो vertices को जॉइन करने के बाद यहाँ पर यहाँ अंदर 6 triangles create होते हैं equilateral triangles हैं जिनकी side 5 cm है and उसके अलावा यहाँ पर 6 triangles बाहर भी हैं तो total यहाँ पर 12 triangles ऐसे हो जाते हैं जिनकी side 5 cm है और यह सभी equilateral triangles हैं okay now in the star-shaped rangoli we have 12 equilateral triangles with side 5 cm okay so area of star-shaped rangoli is equal to 12 into एक equilateral triangle का area यहाँ पर रखेंगे under root 3 by 4 into 5 square okay तो यहाँ पर यह होता है एक equilateral triangle का area इतना तो हम 12 से multiply कर देंगे तो यहाँ पर पूरे star-shaped rangoli के अंदर जितने भी triangles बने हैं उन सभी का area आ चाहेगा और इन सभी के area ही हमारे star-shaped rangoli का area है okay तो यहाँ पर हम calculation करें तो यहाँ पर हो जाता है 3 jump and 25 into 3 is 75 under root 3 cm square यह हमारे star-shaped rangoli का area आ जाता है and we know area of equilateral triangle equilateral triangle with side 1 cm is equal to under root 3 by 4 into 1 square that means under root 3 by 4 cm square अब अगर हम देखें कि यहाँ पर so the number of triangles number of equilateral triangles of side 1 cm in star-shaped rangoli star-shaped rangoli is equal to यहाँ पर total area है 75 75 under root 3 and एक triangle का area है under root 3 by 4 तो हम calculation करें तो under root 3 cm under root 3 cancel and यह 4 75 में multiply होजेगा 75 into 4 that means 300 okay तो यह आई number of triangles यहाँ पर आ रही है 300 जो कि star-shaped rangoli के अंदर fill हो सकते है and हमारे hexagonal shaped rangoli में आये थे 150 triangles जो कि इसके अंदर fill हो सकते है so हमारे यहाँ पर two answers आ जाते है 150 and 300 and यहाँ पर पुछल आएगा which has more triangles so star-shaped rangoli star-shaped rangoli has more triangles okay answer यही हमने बताना था तो इस तरह से हमने देखा कि यहाँ पर answer आया है इस hexagonal shaped rangoli में पर 50 triangles बन सकते है ऐसा कैसे possible है यहाँ पर हम देखें अगर यह एक triangle है तो इस triangle के अंदर इस तरह से बहुत से triangles create हो सकते है अगर हम इस तरह से join करें and now यहाँ पर हम इस तरह से lines बनाए okay and now यहाँ पर यह जो vertices हैं इनको इस तरह से join कर दे so आपने देखा कि एक ही triangle में बहुत से इस तरह से triangles create हो सकते है जिनकी side 1 cm होगी okay तो इस तरह से यहाँ पर इस पूरी rangoli में 150 triangles बन सकते है and इस पूरी rangoli में 300 triangles बन सकते है okay अगर आपको इस question में कोई doubt है तो आप हमसे comments के तुरू पूच सकते हैं thanks for watching the video and to watch our next video thank you